सन 1965 देश अपनी पीड़ा से उबरी रहा था कि पंडित नहरू का देहान्त हो गया लाल बहादुर शास्त्री नए प्रधान मंत्री बने आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी दूसरी और पाकिस्तान को अमरीका से बड़ी आर्थिक सहायता आदुनिक पैटन टैंक, लडाकू विमान, तोपे और बहुत सा सैनिक सामान मिल रहा था और चीन से भी दोस्ती हो चली थी ऐसे वातावरण में एक बार फिर पाकिस्तान ने जुर्रत की हमारी धर्ती की और आख उठा कर देखने की चाल फिर वही पुरानी बड़ी तादाद में रजाकरों की भीड में सैनिक छुपकर कश्मीर में घुस पैट करने लगे लेकिन अवाम की मदद से हमारे सिपाईयों ने चुन-चुन कर उनका सफाया कर दिया और एक हैरत अंगेज अभियान में घुस पैट के मुखे रास्ते हाजी पीर पास पर कबज़ा कर लिया और इधर पंजाब खेम करन का इलाखा पाकिस्तान ने अपने पैटन टैंकों के पूरे हुरूर के साथ टैंकों के एक पूरे डिविजन और दोपों से हमला कर दिया वही असल उत्तरगाओं के पास अपनी कंपनी के साथ मोर्चा समाले बैटे थे हवल्दार अब्दुल हमीद पाकिस्तानी टैंकों का एक पूरा रेजिमेंट और दोपें उनके मोर्चों पर टूप पड़ी पूरी रात खमासान लड़ाई चली अगले दिन दुश्मन उनके कुछ मोर्चों को भेद कर आगे निकलने लगा अवल्दार अब्दुल हमीद तुरंत RCL गन लगी अपनी जीब के साथ एक तरफ गए और दुश्मन के टैंकों पर एक टैंक तो उन्होंने उड़ा दिया दुश्मन समलता इससे पहले उन्होंने दूसरे टैंक प्योड़ा दिया दुश्मन उन पर भारी दूला भारी करने लगा वो बुरी तरह से खायर हो गए लेकिन वो अपनी आखरी सांस तक लड़ते रहे और अपनी आखरी सांस तोड़ने से पहले उन्होंने दुश्मन का एक टैंक और दोड़ दिया दुश्मन के पैटन टैंकों का प्रूप हवलदार अब्दुल हमीद की इस बहादुरी से प्रोटसाहित होकर हिंदुस्तानी फौज ने वहाँ पाकिस्तान के 72 टैंकों का कबरिस्तान बना दिया और पाकिस्तानी मनसूबों को भी वही दफन कर दिया और उधर जम्मू संबा सीमा से सियाल कोट की इलाके की ओर जपडे टैंक रेजमेंट के लेटनन करनल आरदेशीर बुर्जोरजी तारापोर दुश्मन ने भारी तादाद में टैंकों और तोपों से घेर कर उन पर वार करना शुरू कर दिया लेकन लेटनन करनल तारापोर के टैंकों की हर चाल तीव थी और हर बार खातक उनके आग उगलते टैंकों की दहाड से दुश्मन तहलने लगा तूटने लगा उनके टैंक जिस तरफ जाते भूचाल आ जाता घायल होने के बावजूद वो लगातार छे दिनों तक लड़ते रहे और एक एक करके फिलोरा, वजीर वली, जसरौन और बुतूर डोगरंडी पर करना घायल होना secondsर पर कज करके दोटने रहे तूड़ो आठादट नवारो85 तो जो आठाद़ झाल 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 झाल